जो मुह का छाला है माउट अलसर है दातों में किसी भी तरह माउट अलसर है या पिर आपका मुह में छाले है या जो खाना पीना खाया नहीं जाता है खाना खाने से आपका मुह में जो अंदर है बहुत ज़्यदा लहर रहा है इसके करण आप खाना नहीं खापाते हैं यह ज़र से लेकिन मैं एकी जेल के बारे बात करूंगा जिससे आप पूरी जल से आप छुटा सकते हैं इससे चुटकाराम मिल सकता है ज्यादा दी तीन से पाइजिन के अंदर यह जो मुष्ट कुरे का चाहिए इंफेक्ट्स है मुव में च्छाले है मुव में किसी भी तरी का दाना है माउट अलसर यह एक ही जिल के सारे आप इसको खतम कर सकते तो चलिए बात करते हैं औरा सोल जेल के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं तो द अगर आपके मुव में चाहिए जान लेते हैं यूजर के बारे में इसका परियोग कर सकते हैं दोस्तों अगर आपके मुव में चाहिए बहुत तीजी से फैल आए बहुत तीजी से हो गया है और माउट अलसर भी हो गया उसके साथ-साथ में आप उस समय और सूजन आ रहा है तो तो सूजन के लिए भी आपका और सोर्ज जेल का इस्तमाल कर सकते हैं यह बात कर देते हैं कि इसका इस्तमाल करना है कि उससे पहले यह जरूर ध्यार नखेगा कि आपको अच्छी तरह से जो उंगली से लगाना आपको जेल अंदर लगाना है तो अच्छी तरह से उंगली को धो लेना है और जहां चाला होगाना है उगली में जेल लेकर जहाने चाला होगाना या फिर घषना नहीं है तो आपका काम नहीं करीगा अगर वहीं लगाई उसके बाद में अगर खा लिये तो उसके चीज ध्याद लखना है उसके बाद इसको लगाना है दिन में 3-4 अगर आप यह रीजन तो आपको दो जिन पता चल जाएगा लेगिन इसके इसके साथ साथ में एक पर किलिए रोज़ागा साथ से दस दिन अगर शुरुआ सुरुआ शुरुआत में तीन टाइम लगाई है उसे साथ साथ में आश्या से कम करते जाए दो टाइम एक टाइम यानि साथ से दस दिन में आपका जो मुझ का छाला है माहत अलसर है दातों में किसी भी तरह इंफ्रे करना